Target with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी शिक्षार्थियों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। आज हम लोग UPTET के बारे में बात करने चल रहे हैं। यह उत्तर प्रदेश की एक महती परीक्षा होती है जो शिक्षक बनने के मार्ग को प्रशस्त करती है। हमारी टीम यानी टारगेट विद आलोक का ऑनलाइन इंस्टीट्यूट आपके साथ खड़ा है। जितनी मेहनत करनी होगी उतनी मेहनत हम लोग करेंगे, लेकिन वादा आपको भी करना है कि रैंकर्स देना है, स्थान लाना है। सिलेक्शन ही नहीं, जैसे पिछला हम लोगों का बैच जो है वो केवल सिलेक्शन ही नहीं दिया बल्कि टॉपर्स दिया है। उससे भी अधिक इस बार हम लोग एक स्ट्रेटजी पर बात किए और काम किए हैं ताकि आपका जो ये मार्ग है वह आसानी से आपके लिए सर्वसुलभ हो जाए। बाकी बातें आपसे Ravi sir, Sandeep sir, Alok sir, सभी लोग बात, संदीप सर और रवि सर तो बात किए ही, बाकी आलोक सर भी आएँगे, बात करेंगे आपसे। लेकिन हम लोग उसमें अपना पूर्णतः योगदान देने के लिए समर्पित हैं। हम ज्यादा उसके बारे में ना कह करके हम अपने बिंदु पर आते हैं। मैं हिंदी का शिक्षक हूं और आपसे हिंदी के जो सिलेबस हैं उसी पर बात करूंगा। तो आइए आज का हम जो टॉपिक लेते हैं वह एक आनंददायक टॉपिक लेते हैं। इसका नाम होता है रस। आपको लिखा ही है। अगर रस कब आता है, पहली चीज अगर रस शब्द आता है तो रस का ये मानस पटल पर हमारे अंकित होना चाहिए कि रस क्या है। रस क्या है, रस की परिभाषा क्या है, रस का उल्लेख कहां हुआ, रस का व्याख्या किसने किया, रस कितने प्रकार के होते हैं, तमाम बातें हमारे मन में आना चाहिए। नहीं आता है तो आना चाहिए। टॉपिक जो भी स्टार्ट हो तो ये बातें आनी चाहिए आपको। तो रस क्या है? रस का शाब्दिक अर्थ है आनंद है। रस क्या है? आनंद है। आनंद मिलेगा कैसे?
आनंद जो मिलता है, व्याकरण में जो आनंद मिलेगा, काव्य में जो आनंद मिलेगा, वह मिलेगा कैसा? या तो काव्य को पढ़िए, नहीं तो काव्य को सुनिए। गद्य को पढ़िए, नहीं तो गद्य को सुनिए। तो गद्य अथवा पद्य को पढ़ने अथवा सुनने से जो आनंद की अनुभूति होती है, उसे ही हम क्या कहते हैं? रस कहते हैं। यह आनंद की अनुभूति होती है, आनंद को व्यक्त नहीं कर सकते हैं। ये नहीं है कि हमको कितना आनंद मिला, बहुत आनंद मिला, कितना मिला, कोई परिमाण नहीं है इसका कि हम जो कोई क्वांटिटी नहीं है इसकी कि हम कितना आनंद प्राप्त किए, दो किलो, दस किलो, हजार किलो, करोड़ किलो, कितना आनंद क्या है यह महसूस करने की वस्तु है, यह व्यक्त करने की कोई माध्यम नहीं, व्यक्त करने का कोई माध्यम नहीं होता है आनंद। तो हम महसूस करते हैं, इसलिए आनंद का विलोम नहीं होता है, यह आनंद का प्रतिलोम नहीं होता है। आनंद स्वयं में ही पूर्ण है, इसमें कोई विकल्प की आवश्यकता नहीं है। तो हमको रस यानी रसानुभूति होते हैं। इसका सबसे पहले जो उल्लेख होता है, सबसे पहले अगर हम उल्लेख की बात करें तो कहां पर होता है? तैत्तिरीय उपनिषद में होता है। किस उपनिषद में? तैत्तिरीय उपनिषद में इसका सबसे पहले उल्लेख होता है। शब्द मिलते हैं तैत्तिरीय उपनिषद में, शब्द ऋग्वेद में भी मिला है, लेकिन विस्तृत व्याख्या नहीं मिली है। तो अगर हम विस्तृत व्याख्या की बात करते हैं, विस्तृत व्याख्या की बात करते हैं, तब हमको तैत्तिरीय उपनिषद और ऋग्वेद की याद नहीं आती है। तब हमको किसकी याद आती है? किस पुस्तक की याद आती है? नाट्य शास्त्र की याद आती है। नाट्य शास्त्र, नाट्य शास्त्र क्या है? एक नाटक पर आधारित ग्रंथ है। ऐसा माना जाता है कि इसको ब्रह्मा जी ने लिखवाया है, यह माना जाता है। ये कहानियां मिलती हैं इसके बारे में कि भरत नो, भरत जो थे, एक नाम आता है, भरत नाम आता है, ठीक है।
ये क्या थे? भरत क्या थे? ये मुनि थे। क्या थे? मुनि थे। इसलिए इनको कहा जाता है भरत मुनि कहा जाता है। आप लोग हमेशा जो है सुनते होंगे कि भरत मुनि का क्या है? नाट्य शास्त्र है। ये मुनि थे, ऐसा माना जाता है इनके सौ पुत्र थे जो कहानियाँ मिलती हैं, और इन्हीं सौ पुत्रों के माध्यम से ब्रह्मा जी ने इनसे कहा कि तुम अभिनय करवाओ, तो ये नाटक करवाओ, नाटक का मंचन करवाओ, तो ये अभिनय करवाए। तो जब अभिनय करवाए तो इन्होंने क्या लिखा? नाट्य शास्त्र लिखा। तो नाट्य शास्त्र किस पर आधारित ग्रंथ है? नाटक पर आधारित ग्रंथ है। किस पर? नाटक पर आधारित ये ग्रंथ है। लिखा कब जाता है? दूसरी शताब्दी के लगभग में लिखा जाता है। एग्जैक्ट डेट नहीं है, मिला नहीं है एग्जैक्ट डेट। दूसरी शताब्दी के आसपास ये माना जाता है कि नाट्यशास्त्र की रचना किस भाषा में हुई है? संस्कृत में हुई है, क्योंकि संस्कृत क्या है? देववाणी है। संस्कृत क्या है? देव भाषा है। संस्कृत क्या है? उन्नत भाषा है। संस्कृत क्या है? क्लासिकल भाषा है। संस्कृत क्या है? भाषाओं की जननी है, देव भाषा है। तो यहाँ पर जो है ये संस्कृत में ये नाटक पर आधारित ये लिखा गया। तो यहाँ पर इन्होंने रस का विस्तृत वर्णन किया, विस्तृत वर्णन किया है कि रस के बारे में इन्होंने बताया, रस की अनुभूति जो हो रही, इसकी कैसे अनुभूति हो रही है और किन-किन तत्वों के कारण हो रही, किन-किन अवयवों के कारण हो रही है, किन-किन अंगों के कारण हो रही है, इन्होंने बताया है। तो आप जो है नाट्य शास्त्र को देखेंगे तो नाट्य शास्त्र में आपको 36 अध्याय मिलेंगे। नाट्य शास्त्र में 36 अध्याय मिलेंगे और इन 36 अध्याय में 6000 आपको क्या मिलेंगे? श्लोक मिलेंगे। यानी इन 36 अध्यायों में यह नाट्य शास्त्र हमारा विभक्त होता है। आपको इसलिए नाट्य शास्त्र को चूँकि 6000 इसमें आपकी श्लोक मिलते हैं, इसलिए इसका एक नाम पड़ता है षट साहस्री संहिता। क्या नाम पड़ा? षट साहस्री संहिता, एक इसका नाम होता है। कभी यह भी पूछा जा सकता है आपसे। नाट्य शास्त्र भी आपसे बताए ही है, यह भी पूछा जा सकता है। तो ये किस भाषा में है यह भी पूछा जा सकता है। यह भी पूछा जा सकता है किस पर आधारित है, तो नाटक पर आधारित है, पूछा जा सकता है। अब यहाँ पर जो है भरत मुनि ने जब इसकी रचना किया, नाट्यशास्त्र की रचना किया, तो ये इन्होंने कहा कि ये पंचम वेद है। नाट्यशास्त्र को क्या कह दिए? ये पंचम वेद है। अब पंचम वेद जब भरत मुनि स्वयं कहते हैं तो क्यों कहते हैं? आखिर क्या कारण है कि पंचम वेद इन्होंने कहा? तो चार वेद तो आप जानते हैं, चार वेद के बारे में आपको पता भी है कि चार वेद कौन कौन से होते हैं। यानी पहला वेद कौन है? ऋग्वेद है, जिसके बारे में आप लोग जानते हैं। दूसरा क्या है? सामवेद है, जिसके बारे में आप भी चार वेद को तो जानते ही होंगे। यजुर्वेद जानते हैं, यजुर्वेद, और चौथा अथर्ववेद, ठीक है, अथर्ववेद, अथर्वा इसके नाम पर पड़ा अथर्ववेद। तो ऋग्वेद से इन्होंने क्या लिया? ऋग्वेद से इन्होंने पाठ लिया है। ऋग्वेद से क्या लिए? पाठ लिए। सामवेद को आपको पता है, यहाँ से इन्होंने गायन की परंपरा लिया, निश्चित तौर पे आपको पता है, यह तो पता ही है, कोई वेद का कुछ भी नहीं पता है, लेकिन सामवेद का आप लोगों को पता होता है कि यहीं से सारे गामा पाधानी सा सानी धापा मागा रेशा गायन की परंपरा का शुभारंभ होता है। आज की जो क्लासिकल शास्त्रीय संगीत हैं, ये सभी संगीत किस पर आधारित हैं? सामवेद पर आधारित है। यजुर्वेद, यजुर्वेद से इन्होंने अभिनय लिया, अभिनय लिया, और अथर्ववेद से इन्होंने रस लिया। चार वेद, इन्हीं चार वेदों से हर एक वेद के अलग-अलग विशेषताओं को इन्होंने लेकर के, इन्होंने हर एक विशेषता को लेकर के और क्या किए, इनको समाहित किए एक पुस्तक में, जिसको इन्होंने कहा नाट्यशास्त्र कहा।
नाट्य शास्त्र कहा ये नाट्य शास्त्र जो पांचवां वेद है, इसमें सब क्या है, ये सभी क्या हैं, तत्व इसमें समाहित हैं। इसलिए इस नाट्य शास्त्र को इन्होंने कहा ये पंचम वेद है। क्या है? पंचम वेद है। मैंने बताया इसका एक नाम षट सहस्र संहिता, आपसे कभी भी पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर इस पंचम वेद में, इस नाट्य शास्त्र में इन्होंने रस की विस्तृत, जब हम अभिनय करते हैं, मंचन करते हैं, तो मंचन तो ये नहीं है कि केवल हम मंचन ही कर रहे हैं। मंचन जब हम करते हैं तो उसमें पाठ योजना भी होती है, पाठ हम करते हैं, गायन की परंपरा भी होती है, गाते हैं, सब कुछ करते हैं, अभिनय करते हैं, नृत्य करते हैं, अभिनय करते हैं। रस हमको क्या मिलता है? रस मिलता है। तो ये जो है सभी को संकलित इन्होंने किया और संकलित करके नाट्य शास्त्र ये लगभग दूसरी शताब्दी के लगभग इन्होंने लिख दिया, जिसको मैं पहले बता चुका हूँ। इसमें इन्होंने इस नाट्य शास्त्र में इसका विस्तृत वर्णन किया। चूँकि ये नाटक पर आधारित है, इसलिए इन्होंने कहा कि नाटक में जो रस मिलता है वो कितने प्रकार का है, वह आठ प्रकार का रस मिलता है। नाटक में कितने प्रकार का रस मिलता है? आठ प्रकार का रस मिलता है। और इन्होंने कहा रस कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। तो भरत मुनि के अनुसार कितने प्रकार के रस? आठ प्रकार से। लेकिन जो एक भ्रांति है आपके दिमाग में और अन्य लोगों के द्वारा पता नहीं कैसे बताया गया, ये तो मैं नहीं जान रहा हूँ, लेकिन भरत मुनि ने नाट्य शास्त्र में शांत रस का उल्लेख किए हैं। ऐसा नहीं है कि शांत का उन्होंने उल्लेख ही नहीं किया है। उन्होंने कहा कि जब हम नाटक का मंचन करते हैं तो उसमें आठ रस की अनुभूति होती है, आठ ही रस हम व्यक्त करते हैं, हम शांत उसमें लेते ही नहीं हैं, क्योंकि हमारा जो उद्देश्य है वह जो श्रोता है, वो जो दर्शक है, उसको शांत रस में ले जाना ही नहीं है, उसको हमको श्रृंगार में ले जाना है, उसको हमको हास्य में ले जाना है, उसको रौद्र में ले जाना है, उसको वीर में ले जाना है, उसको बीभत्स में ले जाना है, उसको शोक में ले जाना है, शांत में नहीं ले जाना है। और आप जब भी, आज भी देख लीजिएगा, जब भी आप अभिनय पिक्चर देखते हैं तो आप शांत रस में नहीं जाते हैं, निर्वेद नहीं, वैराग्य नहीं, ये बहुत कम ऐसा अब हो सकता है अब बना दिए जाएँ, लेकिन आपको ये नहीं आएगा। निर्वेद, वैराग्य या सम की बात नहीं आएगी। बाकी आठ रस की प्रस्तुतिकरण इसमें होता है। तो ऋग यहाँ पर नाट्य शास्त्र के यानी नाटक के संदर्भ में आठ रस होते हैं। भरत मुनि ऐसा नहीं है कि आठ ही रस मानते हैं, वो भी नौ रस मानते हैं। लेकिन मान्यता किसने दिलवाई, बात ये आती है तो वो अलग प्रश्न हो जाते हैं। तब मान्यता के रूप में आचार्य मम्मट आते हैं, उद्भट आते हैं, मान्यता के रूप में आते हैं। तो ये जो है आपको यहाँ से इन्होंने नाट्य शास्त्र लिखे दूसरी शताब्दी में और इन्होंने विस्तृत व्याख्या किया। तो विस्तृत व्याख्या क्या किया, हर एक रसों को अलग-अलग बताया और यानी इन्होंने आठ रसों का विस्तृत वर्णन किया और एक रस सूत्र दिया। क्या दिए? रस सूत्र। बार बार पूछा जाता है आपसे, इस रस सूत्र के बारे में पूछा जाता है। वो रस सूत्र है क्या? <coughs> वो रस सूत्र है, इन्होंने दिया विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पत्ति। विभावानुभाव, विभावानुभाव व्यभिचारी, व्यभिचारी संयोगादृश, संयोग, संयोगादृश निष्पत्ति है, निष्पत्ति है। इन्होंने कहा, इन्होंने विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगादृश निष्पत्ति का यह रस सूत्र दिए हैं और इसी रस सूत्र को आपसे बार बार पूछा जाता है कि यह रस सूत्र किसने दिया, तो ये किसने दिया? भरत मुनि ने दिया। ठीक है, इतना तो पता ही होगा। तो इस रस सूत्र से क्वेश्चन पूछता है कि कहते हैं विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की, द्रस जो है द संयोगात और र मिलकर के ये व्यंजन संधि है, संयोगात धन रस, ये संयोगादृश हो जाता है। तो ये मैं संधि पढ़ाऊँगा तो उसमें ज्यादा आपको ये बातें क्लियर होंगी। यहाँ पर जानिए कि ये विभाव होते हैं, विभाव है, अनुभाव है, यहाँ दीर्घ स्वर संधि हो जाए विभाव और अनुभाव को मिला करके, और व्यभिचारी भाव के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है।
ऐसा माना जाता है कि रस की निष्पत्ति ये विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव। व्यभिचारी मतलब क्या होता है? व्यभिचारी भाव को ही संचारी भाव कहते हैं। क्या कहते हैं? संचारी भाव, जिसका नाम आप लोग सुने होंगे। संचारी भाव को ही क्षणिक भाव कहते हैं। संचारिक भाव को ही तात्कालिक भाव कहते हैं। तात्कालिक भाव कहते हैं। संचारी भाव को ही कहते हैं। यानी भरत मुनि ने व्यभिचारी भाव की बात किया। तो संचारी भाव, क्षणिक भाव या तात्कालिक भाव या व्यभिचारी भाव एक ही है। इनकी संख्या कितनी होती है? तैंतीस होती है। संख्या कितनी? तैंतीस होती है। यहाँ पर हालाँकि बाद में चल करके आचार्य देव, महाकवि देव और भानुदत्त मिश्र ने इनकी संख्या चौंतीस बताई है, जबकि रामचंद्र शुक्ल ने पैंतीस कहा है। यहाँ पर चौंतीसवां जो संचारी भाव माना जाता है, यह माना जाता है कि चौंतीसवां जो संचारी भाव है वो कौन सा है? चौंतीसवां छल है। मैं पढ़ाऊँगा ये आपको। चौंतीसवां छल नामक संचारी भाव है। पैंतीसवां संचारी भाव कौन सा है? चकपकाहट है। चकपकाहट किसने माना है? आरसी शुक्ल ने, रामचंद्र शुक्ल ने। इसको कौन माने हैं? आचार्य देव माने हैं और भानुदत्त मिश्र माने हैं। भानुदत्त मिश्र माने हैं। लेकिन कभी भी पूछा जाए व्यभिचारी भावों की संख्या कितनी होती है, आपको बताना है, तैंतीस बताना, बताना है। इनके according to Dev, according to Bhanudatt Mishra या आरसी शुक्ल पैंतीस चौंतीस जैसा पूछा जाए तो ये संचारी भाव होते हैं, व्यभिचारी भाव होते हैं। अब यहाँ पर बात आती है कि विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के जब संयोग होता है, जैसे आ, जैसे पान का पत्ता होता है, कैथा होता है और चूना होता है, ये जब तीनों मिलते हैं तो लाल रंग की उत्पत्ति हो जाती है, लाल रंग की निष्पत्ति हो जाती है। कैथा नहीं कर सकता है, चूना अलग नहीं कर सकता है, अलग अलग नहीं कर सकते हैं, पान अलग नहीं कर सकता है, लेकिन अगर इन तीनों का मुलाकात हो जाए तो क्या होगा? लाल रंग की निष्पत्ति हो जाएगी और सुर्ख लाल हो जाएगा। आप पान खाते होंगे या देखे होंगे, नहीं खाते होंगे तो। तो यहाँ पर विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भाव के संयोग से जब मिलते हैं तो रस की निष्पत्ति होती है। और रस कहाँ है? रस है कहाँ? हमारे हृदय में है, हमारे मानस पटल पर है। और ये कहाँ मिलता है, कब आता है, रस कब आता है? तो ये जन्मना होता है। व्यक्ति अगर मानो जन्म लेता है तभी से रसों, रस उसके साथ साथ ही आते हैं। तो हमको दिखाई क्यों नहीं देता? क्योंकि वातावरणीय प्रभाव चाहिए, वातावरण चाहिए उसके लिए, पर्यावरण चाहिए उसके लिए। रस की निष्पत्ति के लिए वह वातावरण चाहिए, तभी वह रस दिखाई देगा। कोई ऐसा व्यक्ति, बाबा तुलसी ने लिखा, कोई अस जन, कोई अस व्यक्ति जन्मा जगमा ही प्रभुता पाए जाए मद नहीं। यानी कोई ऐसा व्यक्ति जन्मा ही नहीं है कि जो प्रभुता पाए जाहि मद नहीं, यानी आप पद पा जाते हैं और मद ना आ जाता है भरत को छोड़ करके, बाबा ने लिखा है। ऐसे ही हर एक व्यक्ति के अंतर्गत जन्मना ये रस होते हैं और नौ रस होते हैं। मैं नौ रस की बात कर रहा हूं। अब परिस्थितियाँ आती हैं तो आपको प्रस्फुटन उसका हो जाता है, यानी दिखाई देने लगता है। हम रस पढ़ाएँगे, अभी जब मैं रस पर बात करूँगा तो आपको पता चलेगा कि कैसे उत्पन्नीकरण हो रहा है। यहां थोड़ा सा इसका पूरा मैं रस का आपको ओवरऑल बताना चाहता हूं। तो यहाँ पर यह तीन जब है तो इसमें कौन सा ऐसा तत्व है जो नहीं है, कौन सा ऐसा अंग है जो नहीं है? अस्थाई भाव नहीं है। भरत मुनि ने अपने रस सूत्र में अस्थाई भाव का उल्लेख नहीं करते हैं। इन्होंने जब यह दे दिया, हालाँकि नाट्य शास्त्र में अस्थाई भाव का उल्लेख है, विस्तृत हमारी चर्चा होगी, हम बताएँगे। हालाँकि बाद में चल करके जब ये रस सूत्र देते हैं तो फिर इस पर खंडन मंडन व्याख्या होने लगता है। इस पर जो है भट्ट लोलक के द्वारा होता है, लोलक भट्ट के द्वारा इसकी व्याख्या होती है, आचार्य शंकुक के द्वारा होती है, भट्ट नायक के द्वारा होती है, नायक भट्ट के द्वारा होती है इसकी व्याख्या, अभिनव गुप्त के द्वारा चार व्याख्याएँ हुई हैं इसकी। अपने अपने अनुसार इन्होंने व्याख्या किया है, या इस पर लिखा गया है, टीका लिखा गया है। तो ये इसका खंडन मंडन अपने आप में चलता रहता है।
भरत मुनि ने कहा, कुल जो भाव होते हैं, कुल भावों की संख्या इन्होंने उनचास माना है। कितना माना है? उनचास। अगर पूछा जाए भरत मुनि के अनुसार कुल भावों की संख्या कितनी होती है, कुल भाव की संख्या, तो आप बताएँगे उनचास होती है। कौन कौन सी होती है? आठ अस्थाई भाव होते हैं, आठ सात्विक भाव होते हैं और तैंतीस संचारी भाव, आठ आठ सोलह, सोलह तीन उन्नीस, तीन एक चार, उनचास। कुल भावों की संख्या उनचास। तो ये उनचास भाव मानते हैं। तो आठ अस्थाई कौन कौन से, आठ सात्विक कौन कौन से, हम बात करेंगे। आज मैं सिर्फ आपको परिचय करा रहा हूं। तो यहां पर जो है कुल उनचास भाव माने हैं। अब जो अन्य विद्वान आते हैं, मैंने कहा कि रस की संख्या अगर पूछी जाए तो नौ ही आपको बताना है, दस ग्यारह नहीं बताना है। हालांकि आपको विश्वनाथ आचार्य विश्वनाथ आते हैं तो विश्वनाथ ने विश्वनाथ ने क्या किया है, वात्सल्य रस को माना है। वात्सल्य रस, वात्सल्य रस को एक अलग रस मानते हैं। दसवें के रूप में घोषित कर दीजिए, ग्यारहवें के रूप में घोषित कर दीजिए, आपकी इच्छा। यहां फिक्स नहीं है कि यह दसवां ही है। रूप गोस्वामी ने, रूप गोस्वामी ये गौड़ीय संप्रदाय के हैं, रूप गोस्वामी जी। रूप गोस्वामी ने भक्ति रस को एक अलग रस माना है, भक्ति रस को। तो एक अलग रस माना गया है, इसको लेकर के ग्यारह टोटल रस हो जाते हैं, लेकिन इसको मान्यता इन लोगों के अनुसार यह इनको मान्यता प्रदान नहीं है। अगर पूछा जाए कुल रसों की संख्या तो नौ ही बताएंगे, रसों की संख्या नौ ही बताएंगे। इनके अनुसार पूछेंगे तो ये वात्सल्य, वात्सल्य का सम्राट जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सूरदास को माना कि वात्सल्य के सम्राट हैं। वात्सल्य में पिता पुत्र का प्रेम, माता पुत्र का प्रेम, माता पुत्री का प्रेम दर्शाया गया, और क्या वर्णन है वात्सल्य रस में। भक्ति रस में रूप गोस्वामी जी ने भक्ति रस के ही बारे में की का, बात की है कि भक्त और भगवान के बीच में जो प्रेम होता है, जो संबंध होता है, वो कैसा होता है।
इसके बारे में बात किया है। हालाँकि ये दोनों श्रृंगार के ही अंतर्गत शामिल कर दिए जाते हैं, इसलिए समझिए एक प्रकार से श्रृंगार का ही ये भेद है। हालाँकि संयोग श्रृंगार और वियोग श्रृंगार, उसमें श्रृंगार का भेद है, लेकिन इसके अंतर्गत ये भी शामिल है, लेकिन स्वतंत्र रूप से इन लोगों ने माना है। इसके तो रस, रसों का राजा किसे कहा जाता है? रसों का राजा यानी रसराज किसे कहा जाता है? तो रसराज अगर आप जानना चाहेंगे तो उसे कहा जाता है श्रृंगार रस को। श्रृंगार रस को रसों का राजा श्रृंगार है, यानी बिना इसके दुल्हन का श्रृंगार न होता, बिना बनारस की साड़ी। तो ये श्रृंगार रस है, और श्रृंगार रस में बिना श्रृंगार के, क्योंकि श्रृंगार कोई ऐसा धरा पर वस्तु नहीं है कि जो श्रृंगार ना करती हो। सब लोग श्रृंगार करना चाहते हैं, सब लोग सुंदर दिखना चाहते हैं, तो श्रृंगार करना चाहते हैं, सुंदर दिखने के लिए, आकर्षक दिखने के लिए, मनमोहक दिखने के लिए श्रृंगार। सभी लोग, आप हैं, हम हैं, प्रकृति है, पेड़ पक्षी मानव, सभी लोग, प्रकृति भी करती है अपने आप को श्रृंगार करती है, तो श्रृंगार करते हैं। अलग बात है संयोग श्रृंगार और विप्रलंब श्रृंगार के बारे में हम बात करेंगे तो बताएँगे कि क्या है और कैसे हम जानेंगे कि यहां विप्रलंब श्रृंगार होगा कि यहां पर संयोग श्रृंगार होगा। लेकिन इसको रसराज कहा जाता है। भवभूति ने, लेकिन भवभूति ने, एक आचार्य होते हैं भवभूति, और इन्होंने एक ग्रंथ लिखा उत्तर रामचरित, उत्तर रामचरित, और उत्तर रामचरित में इन्होंने कहा, भवभूति ने कहा कि करुण रस है। रसराज किसको माने हैं? करुण रस को माने हैं। वो श्रृंगार रस को नहीं मानते, कहते हैं रसों का राजा करुण रस है, लेकिन किसके अनुसार? भवभूति के अनुसार। तो भवभूति के अनुसार अगर पूछा जाएगा रसराज कौन है, तो आपको बताना है करुण रस है। हालाँकि सर्वश्रेष्ठ रस कौन सा है? शांत रस है। सर्वश्रेष्ठ रसों की अगर बात आती है तो शांत रस के, क्योंकि सबका मूल, सबका अंत जो है शांत में ही होता है, निर्वेद में होता है, वैराग्य में होता है, शम में होता है। तो शांत जो है ये सबका मूल है, इसलिए सर्वश्रेष्ठ भी रस पाया जाता है। श्रृंगार में माधुर्यता पाया जाता है। माधुर्य, माधुर्य का मतलब मधुर से बना हुआ है, मीठा।
माधुर्यता पाई जाती है। तो माधुर्य यहाँ पर गुण पाए जाते हैं और इस माधुर्य गुण, एक क्वेश्चन भी पूछा आपसे जाता है कि माधुर्य गुण के श्रेष्ठ कवि कौन है, तो आप बिहारी को लगाते हैं, जो रीतिकाल के कवि हैं। रीतिकाल के, रीतिकाल को रीतिबद्ध, रीतिमुक्त, रीतिसिद्ध तीन भागों में विभाजित किया गया है। रीति क्यों कहा गया है, हम आपको साहित्यिक विचारधारा जब आएँगे तो वहाँ पर मैं पढ़ाऊँगा। तो बिहारी मुख्यतः किससे है? माधुर्य गुण से है। माधुर्य गुण किसमें पाया जाता है? श्रृंगार में पाया जाता है। यानी अगर बिहारी किसके श्रेष्ठ कवि तब हो गए? श्रृंगार के हो गए, सीधा सीधा ऐसा है। जो विश्व आचार्य विश्वनाथ ने रस के बारे में तो ऐसा कह दिया कि फिर अब उसके आगे कुछ रह ही नहीं गया। इन्होंने कहा रसात्मकम वाक्यम काव्यम। ये तो इन्होंने साहित्य, अपने पुस्तक साहित्य दर्पण में, यानी विश्वनाथ प्रसाद ने साहित्य दर्पण में, साहित्य दर्पण में इनका ये ग्रंथ है, इसमें इन्होंने कहा वाक्यम रसात्मकम काव्यम। जो वाक्य है रस से युक्त वाक्य ही क्या होते हैं? काव्य होते हैं। और इन्होंने काव्य को आत्मा, रस को काव्य की आत्मा मानते हैं, रस को काव्य की आत्मा मानते हैं। अब सोचिए काव्य की आत्मा ही क्या है? रस है। और आत्मा ही अगर उस काव्य में आत्मा ही निकल जाए तो निरर्थक बातें हो जाएँगी। तो काव्य की आत्मा इन्होंने रस को माना है। कौन? विश्वनाथ ने। आचार्य किस पुस्तक में? साहित्य दर्पण में। यहाँ पर आपको एक मैंने इस नौ रस यानी श्रृंगार रस, नौ रस के बारे में आपसे पूछा जाए तो कौन कौन से रस हैं? मैंने वात्सल्य को बता दिया, आपको भक्ति रस को बता दिया। एक प्रयाण रस भी होता है, इन लोगों को मान्यता नहीं है लेकिन फिर भी आ जाते हैं। आपको श्रृंगार रस हुआ, अगर हम लिखते चलें तो थोड़ा सा आप देख लीजिए, नौ रसों का भी दर्शन आज कर ही लीजिए, इतना तो अधिकार है ही। श्रृंगार रस, हास्य, करुण, रौद्र, ठीक है, अद्भुत, भयानक, वीर, बीभत्स, शांत। हो गए आपके एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, नौ रस हो गए। इसी का आपको अस्थाई भाव पूछता है। श्रृंगार का क्या होता है? तो श्रृंगार का रति होता है। हास्य का क्या होता है? हास होता है। करुण का क्या होता है? शोक होता है। रौद्र का क्या होता है? क्रोध होता है। अद्भुत का क्या होता है? आश्चर्य होता है। आप कहते हैं बड़ी अद्भुत बात है, आश्चर्य कहते हैं बड़ी अद्भुत बात है, बड़ा विस्मय हुआ, आश्चर्य, आश्चर्य या विस्मय, विस्मय। भयानक से भय लगता है, डर लगता है। वीर की अगर बात होगी उत्साह होगा, वीरता की बात होती है, उत्साह। वीर तुम बढ़े चलो, धीर तुम बढ़े चलो, सामने पहाड़ है, सिंह की दहाड़ है, हम कभी रुके नहीं, हम कभी झुके नहीं। वीरता की। तो यहां पर वीर रस, बीभत्स यानी घृणा होगा, घृणा की बात होगी। इसको जुगुप्सा भी कहते हैं। बीभत्स घृणा, जुगुप्सा भी कहा जाता है। अस्थाई भाव है। शांत वैराग्य होता है, सम होता है, निर्वेद होता है। शांत का ये अस्थाई भाव है। ये भाव मन में अस्थाई रूप से जमे हैं, मन में अस्थाई रूप से बैठे हैं। कब ये बाह्य प्रकटन इनका होगा? परिस्थिति जन, मैंने बताया परिस्थितियां जब आ जाए, वातावरण उस प्रकार के हो जाए, तो आपको यही अस्थाई भाव। इसीलिए अस्थाई भाव की परिपक्व अवस्था ही क्या होती है? रस कहलाती है। रस हम जब हमको इसके आनंद हो जाते हैं, वह भाव हमारा जो अंदर बैठा है वो भाव एकदम व्यक्त होने लगता है, क्या विभोर हो गए आप।
क्या हास्य में रस, हास्य रस, हास्य स्थायी भाव नहीं बोला जाता, हास्य रस, क्योंकि रस परिणत है। रस क्या है? परिणति है, यानी हमको दिखाई देने लगता है। जो हमारे मन में हँसी है ना, जो हमारे हृदय में हँसी है, जो बैठी हुई है, वो हँसी हम बाहर जब निकल जा रही है तो स्थायी भाव की परिपक्व अवस्था ही क्या होगी? रस हो जाएगी। परिपक्व अवस्था, रस होते हैं। तो ये हमको दिखाई देने लगता है, निष्पत्ति हो जाती है। जो क्रोध है हमारे मन में बैठा है, जब दिखाई देने लगता है, अगला जान जाता है कि आप क्रोधित हैं, ये रौद्र रौद्र रस है। अस्थाई भाव क्या है? क्रोध है, उसको नहीं देख पाता है। जब तक आप व्यक्त नहीं करेंगे तब तक नहीं देख पाएगा। लेकिन किसी परिस्थिति बस, किसी कारणवश अगर वो उत्पन्न हो जाता है, उत्साह, वीर, शोक, करुण, शोक विकल सब रोही रानी, करुण, यानी आप रोना विलाप करना, करुण। वियोग में विप्रलंब, वियोग हो जा रहा है, एक दूसरे से हम दूर हो जा रहे हैं, मिलने की आशा है, उत्कंठा है, वियोग में श्रृंगार मिलन हो रहा है। तो ये क्या है? भक्ति रस में भक्ति, भक्ति भगवान के बीच में है, वात्सल्य में क्या बात है, फिर पूछिए मत। तो ये सभी हमारे मन में अस्थायी रूप से बसे हुए हैं। इसकी व्याख्या किसने पहली बार किया? भरत मुनि ने किया, शांत को छोड़कर। इसकी व्याख्या क्यों नहीं किया? क्योंकि रस में उनका उद्देश्य शांत का मतलब नहीं था। रस में, अभिनय में वह कहे कि आठ रसों का ही प्रयोग होता है, इसलिए उन्होंने इन आठ रसों के बारे में विस्तृत व्याख्या किया। अपने रस सूत्र में अस्थाई भाव का उल्लेख नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर क्या है, अपने नाट्य शास्त्र में अस्थाई भाव का उल्लेख करते हैं। तो ये रस के बारे में कुछ आपसे फैक्ट ऐसे रहे कि जो आपसे पूछा जा सकता है। अनुभावों की संख्या पूछी जा सकती है, विभावों की संख्या पूछी जा सकती है। विभाव दो होते हैं, अनुभाव चार होते हैं, मुख्यतः अनुभाव भी दो ही होते हैं। अगर मुख्य पूछा जाए, दो ही पूछा जाए, ऑप्शन में दो ही पूछ दिया गया तो क्या करेंगे आप? व्यभिचारी भाव मैंने आपको बता ही चुका, स्थायी भाव के बारे में मैंने आपको बता चुका, कुछ फैक्ट जो हैं वो भी मैंने आपको बताया कि रस से ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
सात्विक के बारे में पूछा जा सकता है। आँसू, रोमांच, प्रलय, कंपन, स्वेद, स्वरभंग, स्तंभ, वैवर्ण, आठ सात्विक, सात्विकता के बारे में पूछा जा, सात्विक अनुभव के बारे में पूछा जा सकता है, इसको पूछा जा सकता है। तो एक एक करके हम लोग क्या करेंगे, व्याख्या और विस्तृत वर्णन करते हुए हम लोग चलेंगे। तो यानी ओवरऑल जो आज रस के बारे में हम बताए, तो आशा ये करते हैं कि इसके बारे में एक आपकी समझ विकसित हुई है। इसके धीरे धीरे एक एक व्याख्या करते हम लोग चलेंगे। ठीक है, तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, इजाजत दीजिए और अपना स्थान सुनिश्चित कराइए। निश्चित तौर पर मानिएगा कि एक बेहतर टीम आपके सामने प्रस्तुत हो रही है। कुछ करने, कुछ कर गुजरने की जिज्ञासा पालिए। और यह जो वर्ष है, मेरा अपना मानना है, ये जो 2020 का अंत चल रहा है, 2021 का जो आगमन है, यह ऐसा अब समय मिलने वाला नहीं है, क्योंकि सरकार ये निश्चित है कि इनको वैकेंसी करना ही करना है, इनको वैकेंसी भरना ही भरना है। मजबूरी है इनके सामने कि चुनाव पड़ा हुआ है। अगर ये नहीं करते हैं तो भी जानते हैं कि मेरा हश्र क्या होगा, वैसे करते हैं तभी जानते हैं क्या हश्र होगा। फिलहाल अभी कुछ भी कहा नहीं जा सकता, लेकिन भरना है, ये उनकी मजबूरी है। इसके बाद से गवर्नमेंट कोई आवे तो आप क्या समझते हैं आते ही कोई गवर्नमेंट तुरंत बटन दाबेगी, आपको नियुक्ति देगी? ऐसा कुछ होने वाला नहीं है कि अगली गवर्नमेंट चाहे ये बदलें और चाहे ये रहें, कोई भी आएगा तो तुरंत आपको नियुक्ति नहीं देगी। वो भी दो साल, साल दो साल तो प्रक्रिया में अपने में मस्त रहेंगे, वह भी यही काम करेगी। तो इसलिए पूरी जोर लगा दीजिए, पूरी ताकत लगा दीजिए अपनी, और लगा करके इस बार निश्चित तौर पर इसमें शिक्षक का रास्ता आप अपना बना लीजिए, पथ का निर्माण कर लीजिए। नहीं तो चलना तो आसान है पथ पर। दीप से जलना नहीं, दीप से मुस्कान सीखो। रास्ते पे चलना नहीं, रास्ते का निर्माण सीखो। तो रास्तों को बनाने की कला अगर आपने विकसित कर लिया तो निश्चित तौर पर मानिए आपका जीवन क्या होगा, हर्षयुक्त होगा, प्रसन्नमय होगा, प्रशंसनीय आप होंगे, श्लाघनीय होंगे, वंदनीय होंगे, पूजनीय होंगे, आप निश्चित तौर पर होंगे। तो आप इसमें अपनी सीट सुरक्षित कराइए और हम लोगों के साथ जुड़िए, तो निश्चित तौर पे आपको एक मार्ग, अच्छा से अच्छा मार्ग प्रशस्त होगा। स्वयं से भी आप कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप स्वयं से नहीं बन सकते हैं, स्वयं से भी बन सकते हैं।
जुड़ने से बस क्या होगा कि जो आप पांच घंटे में पढ़ते हैं वह एक घंटे में ही आप प्राप्त कर सकते हैं। फायदा यह होता है। कोचिंग संस्थाओं, जो अनुभवी शिक्षक है, उस विषय का अनुभवी है, वह अपने अनुभव को साझा करता है और बताता है कि कहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, क्या-क्या क्वेश्चन आ चुके हैं, इस प्रकार से भी आपसे बात करता है। तो ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। पुनः हमारी मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में, यानी कल। तब तक के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं और धन्यवाद। जय हिंद।